तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? I hope कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। और दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस यूट्यूब चैनल tech india pe में। सो दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हम आप सभी को बताने वाले हैं कि फेसबुक एप्लीकेशन के अकाउंट को instagram एप्लीकेशन के अकाउंट में लिंक कैसे किया जाता है। दोस्तों बहुत सारे ऐसे यूज़र्स होते हैं जो अपने फेसबुक एप्लीकेशन के अकाउंट को अपने instagram account से लिंक करना चाहते हैं। तो अगर आप भी उन यूज़र्स में से एक हो तो फिर आज के इस वीडियो को बिना स्किप के पूरा ज़रूर से देखिएगा, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को पूरे डिटेल के साथ बताऊंगा कि फेसबुक एप्लीकेशन में जो आपका अकाउंट है उसे instagram account से कैसे लिंक किया जाता है। तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बट इससे पहले अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल tech india pe पर नए हो और आपने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल tech india pe कुछ सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में दोस्तों बेल आइकन को प्रेस करके ऑल के नोटिफिकेशन को भी ज़रूर से अलाउ कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर मैं इसी तरह के हेल्पफुल वीडियोस लाता रहता हूँ जिसके नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाए। तो चलिए दोस्तों बिना देर के आज के इस वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों facebook account को instagram account से लिंक करने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, तो सबसे पहले दोस्तों आपको instagram एप्लीकेशन को ओपन कर लेना होगा। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर हम सबसे पहले instagram एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर आपको करना है क्या, सिंपल आपको प्रोफाइल वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है और उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह के इंटरफेस आ जाएंगे जहाँ से आपको अपना प्रोफाइल देखने को मिल जाएगा। तो सिंपली आपको कॉर्नर के साइड में थ्री लाइन दिख रहा होगा, सिंपली आपको थ्री लाइन के ऊपर क्लिक करना है। Then यहाँ पर नीचे में आपको मल्टीपल ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो सबसे टॉप में आपको सेटिंग्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा, सिंपली आप सेटिंग्स वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करोगे। जैसे आप यहाँ पर सेटिंग्स वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करोगे कुछ इस तरह के पेज पर आ जाओगे। अब दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, सिंपली आपको यहाँ पर एक ऑप्शन को ढूंढ लेना होगा। उस ऑप्शन का नाम है दोस्तों अकाउंट। सिंपली आपको अकाउंट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर अकाउंट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करोगे फिर से आपके सामने एक नया पेज आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन को फिर से ढूंढ लेना होगा, जिस ऑप्शन का नाम है दोस्तों शेयरिंग टू अदर ऐप्स वाला। सिंपली आपको उस ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि यहाँ पर आपको फेसबुक, व्हाट्सअप, ट्विटर, ये सारे ऑप्शन आपको यहाँ से देखने को मिल जाएंगे। तो सिंपली आपको यहाँ से फेसबुक एप्लीकेशन वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर फेसबुक वाले एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक करोगे फिर से आपके सामने एक नया पेज आ जाएगा, जहां पर दोस्तों आपको फेसबुक और instagram दोनों का अकाउंट यहाँ पर से देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ से इन दोनों को लिंक करने के लिए दोस्तों नीचे में आपको कंटिन्यू वाला ऑप्शन दिख रहा होगा, सिंपली आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। फिर से आपके सामने दोस्तों एक नया पेज आ जाएगा, जहां से दोस्तों आपको पूरा का पूरा कंडीशन ऊपर में देखने को मिल जाएगा। तो सिंपली आपको फिर से यस फिनिश सेटअप के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक करोगे तो दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह के इंटरफेस आ जाएंगे, जहां पर दोस्तों आपको दो ऑप्शन भी देखने को मिल जाएंगे। सबसे पहला जो ऑप्शन यहां पर दिया गया दोस्तों यहां पर देख सकते हो your Instagram story, और उसके बाद दूसरा ऑप्शन है your Instagram post. दोस्तों अगर आप इस ऑप्शन को डिसेबल या इनेबल करते हो उसका क्या प्रॉफिट है वो मैं आप सभी को सबसे पहले बता देता हूँ। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर ये ऑप्शन है instagram your story. अगर आप इसे इनेबल कर लेते हो और उसके बाद आप इंस्टाग्राम एप्लीकेशन के अंदर जो भी यहाँ पर स्टोरी लगाते हो वो स्टोरी आपके फेसबुक एप्लीकेशन में सेव हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों अगर आप यहाँ पर इंस्टाग्राम एप्लीकेशन के अंदर जो भी पोस्ट करते हो और इस ऑप्शन को आप इनेबल कर लेते हो, उसके बाद ऑटोमेटिक वो पोस्ट आपके फेसबुक एप्लीकेशन के अंदर भी हो जाएगा। तो कुछ इस तरह से आप यहाँ पर इसे इनेबल करके इस ऑप्शन का यूज़ कर सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पर आपको करने के नीचे में आपको अकाउंट सेंटर का ऑप्शन देखने को मिलेगा। सिंपली आपको अकाउंट सेंटर वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर अकाउंट सेंटर के ऊपर क्लिक करोगे तो दोस्तों देख सकते हो यहाँ पर जो इंस्टाग्राम एप्लीकेशन में जो मेरा अकाउंट है और फेसबुक एप्लीकेशन में जो मेरा अकाउंट है वो दोनों यहाँ पर लिंक हो चुका है कुछ इस तरह से। जैसे कि दोस्तों आप सभी देख सकते हो यहाँ पर मेरा फेसबुक और इंस्टाग्राम का जो भी अकाउंट है यहाँ पर लिंक हो चुका है। तो कुछ इस तरह से आप यहाँ पर दोनों अकाउंट को यहाँ पर लिंक कर पाओगे। फेसबुक एप्लीकेशन का जो भी अकाउंट है आपके इंस्टाग्राम एप्लीकेशन के अकाउंट में लिंक हो जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को सारी बात समझ में आ गई होगी। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो फिर वीडियो को लाइक करिए और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल के नोटिफिकेशन को भी ज़रूर से अलाउ कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर मैं इस तरह के वीडियोस लाता रहता हूँ जिसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाए। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं कुछ ऐसे न्यू वीडियोज़ को लेकर। तब तक के लिए दोस्तों अपना ख्याल रखिए, गुड बाय।